गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल FantasyArena में। Ireland vs South Africa सवा तीन बजे दोपहर में यह मैच है। बारिश के फिर से आसार हैं लेकिन उतने नहीं, और क्या होगा और पिछले मैच में हमने जो बोला था उसके हिसाब से क्या क्या चला उसकी बात करते हैं। वीडियो लाइक करके आगाज़ करना और कोशिश है एक चीज़ मैं फिर से आपको रिमाइंड ये करा दूं कि भाई आप जब कुछ मैचेस देखते होगे जो सेम वेन्यू और सेम जगह हो रहा है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है, तो कोशिश किया करो पिछला वीडियो ही देख लिया करो, क्योंकि उसमें फिर मेरे पास भी कंटेंट होना चाहिए दिखाने के लिए आपको, ज़बरदस्ती के वीडियोज़ नहीं बनाता जब तक मुझे कुछ अलग नहीं लगता। और सेम सिनारियो था वेस्ट इंडीज़ ऑस्ट्रेलिया में, तो I hope आपने वो ध्यान दिया होगा। और अब आते हैं Ireland South Africa पे, तो ये भी सेम जगह पे है, सब कुछ है, लेकिन पिछले मैच में मैंने थोड़ा सा जो ऑब्जर्वेशन थी वो बतानी ज़रूरी लगी, इसलिए ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे। पिछले मैच में कर्टिस कैम्फर नहीं खेले थे और ये मैं आपको पहले बता चुका, मतलब मुझे लग रहा था खेलेंगे, लेकिन इस प्लेयर के बारे में बहुत पहले बात हो चुकी है हमारी, मैं ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगा। ओडीआई है और पिछला मैच हुआ नहीं पूरा, लेकिन जो जितना हुआ उसमें विलियम पोर्टरफील्ड, आ, मैंने आपसे पिछली बार भी कहा था एवरेज बहुत अच्छा था इनका और इन्होंने करके दिखाया और अच्छे लगे, स्टेबल लगे और ये बहुत स्टेबल प्लेयर भी हैं। बलबर्नी उसके बाद और पॉल स्टर्लिंग, एग्जैक्टली ऐसा ही चला मैच जिसमें इन दोनों ने परफॉर्म किया और पॉल स्टर्लिंग उसके बीच में एज लग के आउट हो गए पहलुकवायो पे। बॉलिंग में मैकार्थी खेले नहीं तो यंग ही एक ऑप्शन थे। और ये कुछ था लास्ट मैच का स्कोर। इसमें मुझे जिसने इंप्रेस किया सबसे ज़्यादा पोर्टरफील्ड, ठीक है, सॉलिड है और टेक्निकली डिसेंट लगे। बेलबर्नी, ये इन्होंने अपनी पैंसठ रन की पारी में पहले पंद्रह पंद्रह रन पे थे जब इनका कैच छोड़ दिया था केशव महाराज की बॉलिंग पे, एडन मार्कराम ने स्लिप पे, तो ये थोड़ा सा शुरुआत में हेजिटेंट ज़रूर थे, उसके बाद अच्छे दिखे। हैरी टेक्टर काफ़ी अच्छा हिटिंग कर रहे थे, लेकिन मुझे उनसे ज़्यादा बेटर लगे मार्क अडेयर, और आज शायद हमारे एक डिफरेंशियल पिक के तौर पर अडेयर ज़रूर दिखें क्योंकि ये बॉल अच्छी स्विंग करा लेते हैं और हेल्पफुल क्या है कि वेदर वहाँ का वैसा ही चल रहा है मालाहाइड विलेज में जहाँ पे मैच हो रहा है डबलिन में। रबाडा एक ही ओवर में दो विकेट मिले, अदरवाइज कोई विकेट नहीं मिला था। और South Africa की जो सबसे बड़ी दिक्कत मुझे समझ आ रही है वो ये है कि वो शुरुआत के दस ओवर में ओडीआई क्रिकेट में विकेट लेना ज़रूरी है, और वो एक विकेट लिया वो भी पहले को ने, उनका मेन स्ट्राइक बॉलर नहीं था, तो मेन स्ट्राइक बॉलर एनगिडी और रबाडा विकेट नहीं ले रहे हैं। अब नोकिया को हम लोग सब सोच रहे थे आएंगे और ज़रूर पिक करेंगे। नोकिया पिछले मैच में जब टॉस हुआ था तो ऐसा उनके कप्तान टिम्बा बबू बबुआ ने बोला कि क्विंटन डिकॉक को रेस्ट दिया है और नोकिया थोड़े से इंजर्ड है, तो नोकिया की इंजरी का अभी कोई अपडेट है नहीं। Quinton de Kock mostly rested थे तो वापस आने चाहिए जैसा लग रहा है, जिसका मतलब कि वेरिन जाएंगे और अगर रहेंगे तो फिर कोई ना कोई तो किसी की तो बलि चढ़ेगी मिडल ऑर्डर से, क्योंकि वो पाँचवें छठे नंबर पे फिर खेलेंगे, ठीक है। बाकी शामशी को एक विकेट मिला, केशव महाराज को आइडियली विकेट मिलना चाहिए, सबसे इंप्रेसिव उनकी बॉलिंग दिखी थी, लेकिन उनको उतना परफॉर्मेंस में विकेट्स नहीं दिखे। पहले को को विकेट मिला जो हमेशा ही उनको एक दो विकेट मिल जाते हैं, ठीक है। मैं पिछली बार के वीडियो फिर से कह रहा हूँ, फर्स्ट ओडीआई का देख लेना, बार बार पूरा कहानी रिपीट करने का कोई सेंस नहीं है, और जो देख के आया उसके लिए टाइम वेस्टेज है, तो टाइम बचाओ सबका, अपना भी और हमारा भी।
ये है इनिंग वाइज एनालिसिस इस वेन्यू का, तो आप देखना चाहो देख सकते हो। बेलबर्नी फर्स्ट इनिंग्स में काफ़ी अच्छा खेलते हुए दिख रहे हैं। अडेयर जब भी तीन इनिंग खेली तीनों में बैटिंग से अच्छा किया, बॉलिंग से हालांकि उतने विकेट्स नहीं दिख रहे। मैं सरप्राइज था कर्टिस कैम्पर नहीं खेले थे और शायद सारे लोग होंगे, मे बी इंजरी हो, मे बी अभी वो फुल्ली फिट ना हुए हो इस वजह से, लेकिन ये प्लेयर खेलता है तो हम लेते हैं हमेशा से, ये आपको ऑलरेडी पता है। डॉकरेल बॉलिंग नहीं करा रहे हैं एज अ बैट्समैन, अभी तो यही बोला जा रहा है खेल रहे हैं, हालांकि एक दो तीन ओवर कराना चाहें वो करा सकते हैं, लेकिन फिलहाल बैटिंग में जो अभी लिमिटेड ओवर प्रोविंशियल कप हुआ इनका आयरलैंड का, उसमें हाईएस्ट स्कोरर यही थे, ये मैंने आपको पहले बताया था। पोर्टरफील्ड आप इनिंग वाइज भी देखोगे और कैसे भी देखोगे प्लेयर बहुत ज़बरदस्त दिख रहा है, ठीक है। सेकेंड इनिंग में भी तिहत्तर और अड़तालीस, तीन बार तो फेल हुए हैं, लेकिन जो दो बार खेला वो बड़ी इनिंग्स है। बैटिंग फर्स्ट में भी पिछले मैच में डिसेंट करा। पॉल स्टर्लिंग बैटिंग फर्स्ट में ठीक ठाक किया, बैटिंग सेकंड में पच्चीस से तीस के आसपास। <coughs> McBrine, Simi Singh, Tector, Craig, Craig Young, Craig Young wicketless नहीं गए हैं, बॉलिंग फर्स्ट आती है तो अगर आयरलैंड की बॉलिंग फर्स्ट आती है तब आप इनको मिस नहीं कर सकते। जोशुआ लिटिल दोनों ही पहले, मतलब रिकॉर्ड सेकंड इनिंग का है, लेकिन पहली इनिंग में भी डिसेंट बॉलिंग कराते हैं, अच्छी खासी स्विंग रहती है इनकी बॉल में, और लेफ्ट आर्म इकलौते बॉलर हैं आयरलैंड की तरफ जो पेस करा रहे हैं। साउथ अफ्रीका का कोई वेन्यू पर रिकॉर्ड है नहीं तो कुछ बोल नहीं सकते। ये सारी कहानी मैंने पिछली बार डिस्कस करी थी। आ, अगर आप मुझसे पूछोगे मैं अभी भी स्टर्लिंग पोर्टरफील्ड में पहले पोर्टरफील्ड को ही लूँगा, और स्टर्लिंग को आप सेफ चॉइस में ले सकते हो, अदरवाइज मैं साउथ अफ्रीका का कोई बैट्समैन लेना चाहूँगा। टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स एक बार रिवाइज करा दें तो बेलबर्नी हाईएस्ट स्कोरर थे और पोर्टरफील्ड हालांकि थे फोर्थ हाईएस्ट स्कोरर, लेकिन एवरेज में बेलबर्नी से ऊपर हैं। और उसके बाद थे पॉल स्टर्लिंग और सिमी सिंह ऑलमोस्ट बराबर बीस के आसपास के एवरेज पे, और टेक्टर चालीस पे थे, जो आपने उनका परफॉर्मेंस देखा उसी वजह से। विकेट्स में डॉकरेल पहले बॉलिंग कराते थे तो वो सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर थे, अभी बॉलिंग नहीं करा रहे हैं। उसके बाद अगर आप सबसे अच्छा परफॉर्मेंस देखोगे तो तीन इनिंग का अगर मिनिमम कंसिडर करोगे तो अडेयर और स्टर्लिंग, इसमें से स्टर्लिंग भी बॉलिंग नहीं करा रहे तो अडेयर तीन इनिंग तीन विकेट, क्रेग क्रेग ने पांच इनिंग में तीन विकेट लिए हैं तो अडेयर थोड़ा सा बेटर दिखे। हेड टू हेड में साउथ अफ्रीका आगे ज़रूर है, लेकिन सुपर लीग की जो रैंकिंग चल रही है जिसमें वर्ल्ड कप में कौन सी टीमें खेलेंगी उस पर डिसाइड होगा, उसमें साउथ अफ्रीका बहुत नीचे है, मतलब उनके नीचे शायद दो ही टीम्स हैं, श्रीलंका जिम्बाब्वे, तो बहुत नीचे और उनको सुपर लीग के पॉइंट्स चाहिए। टेम्बा बवूमा मेरे हिसाब से बैटिंग फर्स्ट करते हैं तो आपको ज़रूर लेना चाहिए टेम्बा बवूमा को, बहुत कम लोग लेंगे, लेकिन क्विंटन डिकॉक बवूमा ये दोनों आपके पास होने चाहिए ऐसा मुझे लगता है, खासकर साउथ अफ्रीका जब पहले बैटिंग कर रहा हो तो, क्योंकि बैटिंग लाइनअप पूरी आएगी, ढाई सौ दो सौ अस्सी बनना चाहिए अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करे तो इनको लेना ही पड़ेगा आपको, ये आपके पास ऑप्शंस में मुझे नहीं लगता आपको छोड़ना चाहिए। उसके अलावा अगर आप दोनों साइड का हेड टू हेड भी देखोगे तो बेलबर्नी अभी तक के हाईएस्ट स्कोरर और पिछले मैच में भी उन्होंने बहुत अच्छा खेला। उसके बाद Craig Young wicket taker, Stirling अट्ठारह पे, लेकिन साउथ अफ्रीका ने ज़्यादा मैचेस नहीं खेले हैं, दोनों ने बेसिकली दो ही मैच हुए हैं तो दो मैच में ज़्यादा डेटा तो नहीं है, लेकिन जितना है ये आपके सामने। बलबर्नी ने दो इनिंग खेली और दोनों बार फिफ्टी मार चुके हैं साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में। अडेयर की एक इनिंग है, डॉकरेल ने खेल रखा है लेकिन उतने ज़्यादा परफॉर्मेंसेज नहीं हैं। और उसके बाद पोर्टरफील्ड का एक इनिंग सिक्सटी थ्री बना के देके गया उनको, और स्टर्लिंग एक बार फोर्टी बना चुके हैं, तो मतलब ठीक सा है, कंसिस्टेंसी चाहिए और कंसिस्टेंसी मुझे लगता है बेलबर्नी और पोर्टरफील्ड में थोड़ी सी ज़्यादा है।
Ireland की तरफ। साउथ अफ्रीका के लिए एक ही मैच है, तो ज़्यादा कोई रिकॉर्ड्स है नहीं। तो अब जब ये सब देख लिया, ये मैं रिपीट कर चुका हूँ, एक बार बस समरी में आपको जल्दी जल्दी बता रहा हूँ। तो इस साल के परफॉर्मर देखोगे तो पॉल स्टर्लिंग रहे हैं, लेकिन उतनी अच्छी साइड्स के अगेंस्ट में नहीं खेले जैसे साउथ अफ्रीका। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो Tucker, Tector twenty six twenty nine average, Curtis Campher actually सबसे अच्छे थे एवरेज वाइज, और फिर सिमी सिंह और कर्टिस कैम्फर ये दो टॉप के हैं। अगर आप स्टर्लिंग के बाद देखो, पोर्टरफील्ड उतना नहीं परफॉर्मेंस दे पाए हैं, काफ़ी लेट खेले भी थे। बॉलिंग में भी इनकी तरफ से सिमी सिंह ज़्यादा बेटर रहे हैं और क्रेग यंग और इवन जोशुआ लिटिल ने भी अच्छा परफॉर्मेंस दिया। अब क्योंकि ये तो ओडीआई का परफॉर्मेंस था और जहाँ पे ये उतने में भी उतने क्लास टीम से नहीं खेले, तो एक बार देख लो प्रोविंशियल कप भी, वहाँ से भी थोड़ा और डेटा मिल जाएगा। वहाँ जॉर्ज डॉकरेल का परफॉर्मेंस है, सबसे हाईएस्ट स्कोरर रहे, और उसके बाद पोर्टरफील्ड। तो पोर्टरफील्ड ने अपना परफॉर्मेंस दिखा दिया। डॉकरेल नीचे बैटिंग करते हैं, जीएल के कप्तान बना के छोड़ देना एक टीम में। अगर आयरलैंड की टीम कोलैप्स करती है या दो तीन विकेट उनके जल्दी गिर जाते हैं दस पंद्रह ओवर में, तो डॉकरेल का रोल बढ़ जाएगा और तब डॉकरेल अपना फॉर्म दिखा सकते हैं। इग्नोर मत करना, ग्रैंड लीग का कैप्टन एकदम मस्ट ट्राई करना लायक ये प्लेयर है। खासकर बैटिंग फर्स्ट करे तो, तो ज़रूर, लेकिन एक बार बैटिंग सेकंड भी हो, एक टीम में बना के छोड़ देना, आपका कुछ नहीं जाएगा। क्या पता वो टीम आपकी तबाही मचा जाए, क्योंकि डॉकरेल दिख तो रहे हैं भाई फॉर्म में, ऐसा देखा गया है। पोर्टरफील्ड का 51 का एवरेज था, लॉयर जिनको लाया गया था पोर्टरफील्ड के रिप्लेसमेंट के तौर पे, हालांकि पोर्टरफील्ड फिट हो गए तो उनका भी ठीक था। बलबर्नी देखो 109 का एवरेज, तो पोर्टरफील्ड और बलबर्नी ने अपना तो काम कर दिया, रन बना दिए। अब बाकी देखते हैं कंसिस्टेंसी कितनी आती है। स्टर्लिंग स्ट्रगल कर रहे थे 50 ओवर के क्रिकेट में, एवरेज था उनतीस, ये आपको मैंने पहले ओडीआई में भी बताया था, और उतना कुछ तबाही नहीं मचाई, वही पंद्रह बीस तीस रन के अंदर जो आउट हुए वही हमें उम्मीद भी थी। उसके अलावा अडेयर थे जो थोड़ा बहुत अच्छा कर रहे थे, मैकार्थी को खिलाया नहीं गया जो हाईएस्ट विकेट टेकर थे, तो ये मुझे थोड़ा सा समझ से परे है, मे भी कुछ वजह हो, लेकिन फिर यंग को खिलाया है, मैकब्राइन को खिलाया है जिनका स्ट्राइक रेट 42 है, सबसे अच्छा स्ट्राइक रेट क्रेग यंग का ही दिख रहा है, और उसके बाद जोशुआ लिटिल का है 37 का, और फिर आते हैं मार्क अडेयर। तो ये कुछ चॉइसेस हैं जो आपको मेरी टीम में भी दिखेंगे। नोकिया फिट होते तो हम एकदम आंख बंद करके रख लेते और शायद कैप्टन वाइस कैप्टन भी बहुत लोग बनाने वाले थे, लेकिन अभी फिटनेस इनकी पक्की नहीं है कि क्या दिक्कत है। एडन मार्कराम को हम सोच रहे थे बॉलर की तरह यूज़ किया जाएगा, लेकिन 40 ओवर हो गए थे और क्योंकि मे बी हवा चल रही थी, बारिश हो रही थी, तो उन्होंने जो रेगुलर बॉलर हैं पांच उन्हीं को यूज़ किया, छठा बॉलर यूज़ नहीं किया, तो मार्करम को बॉलिंग मिली नहीं। लेकिन ऐसा नहीं होगा हमेशा ना मिले, क्योंकि एक ही लेफ्ट हैंडर था, तो मुझे लगता है कि मार्करम की जगह उन्होंने ट्राई किया किया कि आप शामसी से ही बॉलिंग कराते रहो, ठीक है। तो ये कुछ सिलेक्शन था लास्ट मैच का। ऑब्जर्वेशन में पोर्टरफील्ड, बालबर्नी और केशव महाराज डिसेंट लगे। तो जीएल के अगर आप चॉइसेस पूछोगे तो अडेयर या डॉकरेल में से एक को कैप्टन बना के वाइस कैप्टन में आप बवुमा या बवुमा को कैप्टन बना के वाइस कैप्टन में आप इन लोग के साथ जा सकते हो। थोड़ा सा हट के रहेगा ग्रैंड लीग के लिए। स्मॉल लीग के लिए अडेयर मुझे लगता है कि एक क्रूशल पिक हो सकते हैं, अगर खासकर उनकी मे बी बॉलिंग फर्स्ट आए और थोड़ा सा वेदर में ये जो दिखाया गया है कि बारिश हो सकती है, या बारिश नहीं तो अगर थोड़ा बहुत स्विंग भी रहती है तो हेल्प कर सकती है। ये रिकॉर्ड्स हैं आखिरी दस मैच के, तो आपको रिवाइज करने हो आप यहाँ से कर सकते हो कि कोई भी प्लेयर नया आया तो उसने क्या किया ये आप यहाँ से देख सकते हो। जैसे साउथ अफ्रीका के पास बहुत सारे प्लेयर हैं तो क्या पता किसी और को लेके आए। वैसे मुश्किल है, बारिश के बाद टीम चेंज नहीं करते हैं अगर पूरा मैच नहीं होता, और मुझे अभी भी नहीं लगता सिर्फ क्विंटन डिकॉक ही आ सकते हैं अगर आना चाहें, नहीं तो अदरवाइज सेम ही टीम रहनी चाहिए दोनों की। तो भाई देखो मेरी टीम अभी भी क्विंटन डिकॉक मैं अज्यूम कर रहा हूँ वो आएंगे, तो उनको कैप्टन और वाइस कैप्टन रबाडा को रख के पोर्टरफील्ड, अडेयर, यंग और लिटिल। अब ये टीम हेल्प कब होगी इस टीम की, ये टीम फ़ायदेमंद कब रहेगी, जब पहले बॉलिंग आएगी आयरलैंड की। तो क्योंकि मैंने, अगर आप ध्यान दो, मैंने चार टॉप फोर बैट्समैन ले लिए हैं और फिर तीन बॉलर भी लिए हैं साउथ अफ्रीका के, तो ये टीम तब हेल्प करेगी जब खासकर पहले बॉलिंग आ जाए। तीन बॉलर ले लिए हैं तो उससे तीस ओवर कवर हो जाएंगे हमारे, और फिर एक बैट्समैन है और एक ऑलराउंडर एक तौर पे। अगर कर्टिस कैम्फर खेलते हैं तो शायद मैं उनको प्रेफर कर लेता यहाँ पे मे बी एनगीडी की जगह, तो वो एक चॉइस हो सकता था, या कोई एक बैट्समैन की जगह तो वो एक अच्छा हो जाता, लेकिन वो खेले नहीं इसलिए हम देख नहीं रहे। अगला ऑप्शन अगर आप पांचवा प्लेयर लेना चाहते हो तो किसी एक की जगह आप यहाँ सिमी सिंह भी ले सकते हो, वो भी एक बेटर ऑप्शन है जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करा सकते हैं। अब जनता ने क्या किया, जनता ने क्योंकि क्विंटन डिकॉक नहीं खेले तो टकर को लिया हुआ है जो बैटिंग बहुत नीचे करेंगे। उसके अलावा जनता का कैप्टन माकराम है जो थोड़ा सरप्राइजिंग था मेरे लिए, और वाइस कैप्टन रबाडा है। माकराम बॉलिंग नहीं करा रहे हैं अभी भी, ये ध्यान रखना, अभी तक नहीं दी है, इस मैच में दी जा सकती है, लेकिन पिछले मैच में चालीस ओवर तक तो नहीं कराई थी, ठीक है। बाकी की टीम उनकी ये है जिसमें बलबर्नी, पोर्टरफील्ड जो अच्छी चॉइसेस हैं। अब आप देख रहे हो कि मेरे पास बलबर्नी नहीं है तो मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि मे बी आयरलैंड पहले बॉलिंग करे, तो इसलिए मैंने उस हिसाब से ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया, ज़्यादा साउथ अफ्रीका के बैट्समैन रखे हैं, ठीक है। I hope आप ये लॉजिक समझ रहे हो। बाकी ये टीम है अपनी टीम, ऑलमोस्ट आप वीडियो से आराम से बना लोगे, और देख लेना कि अगर कोई प्लेयर ना खेलो तो चेंज ज़रूर कर लेना। टेलीग्राम FantasyArena, डिस्क्रिप्शन में लिंक और पहले कमेंट पे, वहाँ जाना ज़रूरी है क्योंकि लास्ट मिनट में अपडेट्स होती हैं और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आती रहती है। आईपीओ आ रहा कल से, अभी इन्वेस्ट मत करना जब तक मैं नहीं बोलता, रुके रहना, आगे बहुत सारे मौके आ रहे हैं, बस शांति से स्टेबल रहना, मैं हूँ, चिंता मत करना किसी भी चीज़ की। All the best.